नमस्कार, मैं हूं डेज़ी और आपका स्वागत है Gupshup News पर। थाइलैंड की राजधानी बैंकॉक में रविवार सुबह हुई भीषण दुर्घटना से दहल गया। पूर्वी बैंकॉक में एक बस और ट्रेन की टक्कर में कम से कम 17 लोगों की मौत हो गई, जबकि कई अन्य घायल हो गए। मरने वालों में बस में सवार लोग शामिल हैं। बताया जा रहा है कि इस बस में कुल पैंसठ यात्री सवार थे। ये दुर्घटना उस समय हुई जब एक बस पूर्वी बैंकॉक के चाचे आंगासो में रेल फाटक को पार कर रही थी। घटना के वक्त बारिश हो रही थी, इस कारण बस के चालक ने ट्रेन को देखा नहीं। इसी कारण अचानक आई ट्रेन से बस की जोरदार टक्कर हुई। दुर्घटना के जानकारी मिलते ही राहत और बचाव का काम भी शुरू कर दिया गया था। जिले के मुख्य अधिकारी प्राथुएंग युकासमे ने थाइलैंड के पीबीएस टीवी को बताया कि इस घटना में कम से कम 17 लोगों की मौत हो गई और 30 अन्य लोग घायल हो गए। उन्होंने कहा कि बारिश के कारण संभवतः बस का चालक ट्रेन को नहीं देख पाया। पुलिस ने कहा कि मामले की जांच जारी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद।